मुक्तिमंत्री योगी आदेतनात ने सनिवार को सदन में विपक्षपर जोरदार हमला बोला आकरामक नजर आ रहे सीम योगी ने कहा कि यूपी में माफिया को मिट्टी में मिला देंगे बहस के दोरान समाजवादियों की ओर सीधा इसारा करते हुए सीम योगी न कहा कि यही लोग पेसेवर माफिया के पक्के सर परस्ते हैं इनके समय में यूपी का हाल कहता था जंता जानती है जिस माफिया ने यूपी में जो कल करत्त किया है उसे समाजवादी पार्टी नहीं एमपी बनाने का काम किया था देखें मुख्यमंत्री योगी आधितनात के सदन में आक्रामक तेवर और मैं फिर सब्सक्राइब कह रहा हूँ कि माफिया कोई भी हो सरकार की चिरोटोलेज की नीदी है और उन माफियाओं के खिलाब मिट्टी में मिलाने का कल उनका अमारी सरकार करेगी पुरी मुद्टी के साथ उन से निकातार करेगी आपको कहाना चाहिए था ये तो अध्यक्स मोगा है ये ये पेशेर और माफियाओं अपरादियों के सरकरस्त है और ये लोग भगातार यही करते रहा है इनके रगराग में अपराद भरा हुआ है अपराद के लाबा इनने में कुछ सीखा ही नहीं है पैस सच नहीं का अब अपरदेश इस बात को जानता है और आज ये लोग अपनी साथ को इकी सफाई देने के लिए यहां पर आए हैं आप अपने इसान पर चलें उखमांतियी अपनी बात कह रहे हैं वह माफिया उत्तर प्रदेश के बाहर है और वह माफिया समाजवादी पार्टी के सयोग से यह बार बार MLA और MP बना है कहें सच नहीं कि 1996 में इलाबाद वेस्ट से वह माफिया समाजवादी पार्टी के सयोग से इंड पार्टी के सयोग से MLA बना था और यहीं नहीं 2004 में भी 2004 में भी वह माफिया इनी लोगों के सयोग से MP बना था और फिर 2009 में उस माफिया को सांफ़त बनाने का भी पुखाब करे इन्हों नहीं किया था इन्हों नहीं किया था इन्हों चोरी और सीना चोरी करने का काम कर रहे हैं इन्हों नहीं किताब करते हैं इस महोदे हैं अदेज महुद है, मेरा निमेदन है आपसे, कि सूची जरूर अप्लोर अपजा है, सभी माने सदस की जानकारी में आ जाए, सदन के फ़ोर पे इसको टैबल करेंगे, जो गया टैबल, अदेज महुद है, मैं सूची चाहता हूँ, अन्तु फ्लोर अफ हाउस आ जाए, इसको सब्सक्राइब की जानकारी में आ जाए मोदे अद्दैज मोदे ये सच्चाई है और उनकी सुची मुखिशी जानका है समय के युवाओं के साथ क्या बहत्बा होता था कौन सैसा आयोग पादिनस सेवा चेन आयोग उत्तर पदेश लोग सेवा आयोग मादिमिक सिक्सा चेन आयोग उच्चतर सिक्सा चेन आयोग पुलीस की भरती और कौन कौन सी भरती होती थी उससे में क्या होता था किसी से चुपावा नहीं है आँ उसी में लेकपादिनस सेवा चेन आयोग में ये सब होता था जी उस समय हो जाता था और सत्मुच मौदे उस समय की जो इस्तिती थी उस समय तब फिर मुझे बहुत यानि उत्तरप्रदेश की जनता के पुरसार्थ पर मुझे वास्ता में गौरव किन भूती होती है जिसने प्रधान मंत्री मौदी जी के आउखान पर 2014, 2017, 2019, 2022 में बार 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 जमाते इसके करते हैं आप पॉल्टिकल पेडिबिटी के बाद करते हैं पॉल्टिकल पेडिबिटी क्या होता है दूसरे के लिए घुस्ति आपते होता हमें आप जो कर रहा हूं पॉल्टिकल पेडिबिटी का सबसे बड़ा माक्यम है जनता का जनादेश और दूसरा Political Credibility का सबसे बड़ा माध्यम है सबसे बड़ा माध्यम है दूसरा देश और दुनिया का विश्वास यह जो लगभग 35 लाग करोड रुपे के निवेश के प्रस्ता उत्तर प्रदेश को प्राप्त हुए है यह 35 लाग करोड रुपे के निवेश के प्रस्ता यह Political Credibility का सबसे अच्छा उधारा हो सकता है मुझे आसरे इस बात को हुआ आसरे तो मुझे इस बात के लिए हुआ कि उत्तर प्रदेश जिन जिन उपलब्दियों में नमबर एक पर है जिन जिन बातों में पिछले श वर्सों में उत्तर प्रदेश नुमबर एक अस्थान प्राप्त किया हूँ उपलब्दियों के बारे में हर उत्तर प्रदेश वासी को गौरव के अंपोती करने चाहिए कि वह सब्सक्ष का हो तो एक उत्तर प्रदेश का वासी हो हरतिए अमारा उत्तर प्रदेश आगे बढ़े sì है हम सब भूरभ हो लेकिन नहीं यह तो गलत है कि हम ईक हैं कि सबने नहीं उत्तर प्रदेश तो अभी ज white leopard पार है तो पचास तो राजजी नहीं यह व्मिर असर होता है मेरा यानि उन्हें ये दिखाने में कि उत्तर प्रदेश ते भी पिछडा है उत्तर प्रदेश बिमारू है ये बोलने में God of King वोती होती है ये उत्तर प्रदेश के बारे में इनकी मनसाओं को जागर करता है जोगे जब इनका सासन था तब कुछ कर नहीं पाए और आज डबल इंजन की सरकार डबल स्पीड के साथ उन योजनाओं को जमीनी धरातन पुरतार करकर के उत्रवदेस के अंदर पचीस करोड जन्पा को बिना भेभा के सासर की योजनाओं का लाप दे रही है तो उनको बुरा लगता है सब ये सब बुरा लगता है उने और फिर उसको लेकर के तमाम प्रकार की चर्चाएं शुरू हो जाती है तमाम प्रकार की बातें फिर शुरू होती है कोना तो यह चाहिए कि हर सदस्य को हर मानने सदस्य को चोरों के जो है हित ठगों के बल हैं जिनके प्रताब से पलते पाप सकल है जो छल पर पंच सब को प्रस्रह देते हैं या चाटुकार जनकी सेवा लेते हैं या पाप उन्ही का है जो उत्तर प्रदेश की जनता को पचीस करोड जनता को पैचान का संकट खड़ा हुआ इन्ही पेशेवर माफ्या और अपराधियों के कारण हुआ है जो सक्ता के द्वारा फोसित होते थे जिने महिमा मंडित करके ये लोग अपने आपको गौरवानित मैसूस करते थे जिन पेशेवर माफ्या और अपराधियों के सामने सक्ता नतमस्तक होती थी और आज उत्तर प्रदेश भी इस बात को जान रहा है और देश और दुनिया भी जान रहा है उन पेशेवर माफ्या और अपराधियों के खलाब जो कारवाई चली है वह एक नजीर भी बनी है